ये एक चीज़ कहेंगे कि हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में है। मैं यूं कहना चाहता हूं कि नौ साल के शासन में अगर आज भी हिंदू खतरे में है तो फिर मुसलमान क्या हुआ? वो खतरे से बाहर है नहीं है? ये बताओ मुझे। या फिर ये बताओ कि नौ साल आपको रहने के बाद देश का प्रधानमंत्री हिंदू, देश की सेना का सबसे बड़ा अधिकारी हिंदू, जितने भी प्रदेश हैं सब हिंदू, मुख्यमंत्री उनके, तो हिंदू कहाँ खतरे में रहेगा? कैसे रहेगा हिंदू खतरे में? मुझे उस खतरे को दिखाओ, क्या खतरा
चुनाव के वक्त तो यही मुद्दा जो है सबसे ज्यादा घूम फिर कर सामने आता है।
मुद्दा सामने नहीं आ रहा। फिर पहलवानों का जंतर मंतर चला, कह दे जाटों का धरना, कहीं कह दे ये यादवों का धरना है। इन्होंने देश को बांटने का काम किया, देश को इतना बांट दिया इन्होंने, इतनी बुरी तरह देश को बांट दिया, इतनी तुष्टिकरण की राजनीति करी है इन्होंने देश में कि जिसका जवाब नहीं है। इस सरकार को मैं बधाई देना चाहता हूँ कि आपने हिंदुस्तान को जो है टुकड़े टुकड़ों में खंडित कर दिया। हम तो सोच रहे थे मोदी जी आएंगे, कश्मीर को पीए को हिंदुस्तान मिलाएंगे, चाइना को जो है देश में मिला लेंगे, हाँ अखंड बात है।
वो तो कहता है अखंड भारत बनाएंगे, जब भाजपा के नेता है।
बांग्लादेश बांग्लादेश भी यहीं आएगा, पाकिस्तान भी हिंदुस्तान में ही आएगा और सबका नाम हिंदुस्तान रखा जाएगा। लेकिन हमें तो ऐसा लगा कि चाइना तो हमारे घर में बड़ा बैठा है। वो चाइनीज जो कहते हैं चाइनीज आंख दिखाते हैं, अरे चाइनीजों की तो आंख नहीं खुलती, दिखाएंगे क्या वो? ये वहाँ उन्हें ज़मीन दे के चले आते हैं और कहते हैं कि वहाँ बॉर्डर पर ये कहते थे कि एक जवान मरेगा हम दस सिर लेकर आएंगे। मुझे तो लगता ना कहीं दस सिर लेकर आए हूँ आज तक ये।
अच्छा।
हमें तो कहीं दस सिर दिखाई ना जी इन्होंने आज तक। तो इन्होंने झूठ की राजनीति करी है। एक चीज़ बहुत बढ़िया, हमने सुना कि पाकिस्तान का कि बॉलर वसीकरण बहुत तेज फेंकता है, हमने कहा हमारा भी कम नहीं फेंकता, हमारा भी पूरी फेंकता है, उससे ज़्यादा तेज नहीं फेंक सकता कोई भी।
अच्छा। अच्छा ये बताइए, विपक्षी पार्टी की फिलहाल मीटिंग चल रही है, कुछ सक्सेसफुल हो पाएगा?
हाँ
वो कह रहे हैं कि भैया अमित शाह ने बोला कि 300 पार, चाहे विपक्षी पार्टी एक साथ आ जाए चाहे कुछ भी कर लें।
ऐसा जी, फिर वही बात आएगी कि ईवीएम को दोष दे हुए आप।
हाँ। हम्म। हाँ।
जहाँ इनका मन करता है वहाँ तो जहाँ इनकी सरकारें नहीं हैं वहाँ तो ईवीएम चल नहीं रही, और जहाँ इनकी सरकारें हैं वहाँ ईवीएम दौड़ रही हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा।
इन्हें जनता की ज़रूरत ही नहीं है, जनता को तो ये ठगना जानते हैं और ठग के उनकी वोट लेना चाहते हैं।
हम्म। नहीं, ऐसे ऐसी बात कहेंगे तो फिर फिर लोग सवाल उठाएंगे ना कि हिमाचल में तो सरकार थी, कहाँ ईवीएम चली, वहां तो भैया कांग्रेस सरकार बन गई।
मुद्दा लाएंगे, मुद्दा। मैंने यही तो कहा, मैंने यही तो कहा कि ये उनका मुँह कर रहे हैं, एक दो स्टेट में सरकार बनवा देते हैं और कहते हैं कि ईवीएम बढ़िया है, और जब सरकार बन जाती है इनकी, बन जाती है ईवीएम बेकार है, कि ईवीएम दोष दे रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
देखो हमने सरकार हिमाचल में बन गई, हिमाचल छोटा सा प्रदेश है, यूपी की करो ना आप, आप यूपी में देखो, यूपी में जो इन्होंने, अरे एक बात तो बताओ, ये श्री राम फर्जी श्री राम भक्त, मैं ये कहता हूँ इनसे, अगर आप हनुमान चालीसा और गायत्री मंत्र का अगर सही से पाठ करके हिंदू अनुवाद भी मत करो, अगर आप एक बार सही से पढ़ के दिखा दें इनका कोई मंत्री संतरी भी, ये मंडल का मंडल वाले भी, तो मैं उनका गुलाम बन जाऊं, मैं बुराई करनी छोड़ दूं। ये ना एक राजनीतिक नारा बना लिया उन्होंने, जय श्री राम, जबकि जय श्री राम नारा तो हिंदुस्तान में था ही नहीं कभी। श्री रामचंद्र ने तो दलितों को, वंचितों को, पिछड़ों को, अगड़ों को मिलाकर रावण से युद्ध करा था, सबको साथ लेकर चले थे, सारे समाज को जोड़ा था। इन्होंने सारे समाज को हिंदू के नाम पर खंडित कर दिया।
इनके किसी के याद हनुमान चालीसा और गायत्री
चौबीस में क्या लगता है अभी मोदी सरकार को लेकर आपने देखा दो टर्म आपने देख लिया चौबीस में गांव का माहौल भी आप देखते होंगे क्या दिखाई दे रहा है?
मुझे ये दिखाई दे रहा है कि चौबीस में ये आगे तो ये किसान भी, मजदूर भी, अल्पसंख्यक भी और देश के पूंजीपति भी, छोटे बड़े व्यापारी भी, ये सब जो है हाथ में कटोरा लेके रोडों पर भीख मांगेंगे।
ठीक है आता है साहब क्या चाह रहे हैं?
140 करोड़ लगभग हैं हिंदुस्तान में।
हम्म
हमारे मुसलमान भाई तैंतीस करोड़ है।
हम्म
तो हिंदुस्तान हिंदू खत्म कैसे हो जाएगा? जहाँ 140 में एक सौ मतलब तैंतीस करोड़ मुसलमान भाई हैं पूरे हिंदुस्तान में, फिर भी हिंदुस्तान खतरे में हो जाए क्या? बताइए आप।
लेकिन चुनाव के वक्त में तो इसी मुद्दे पर सब लोग वोट ठोकते हैं।
लेकिन इनका मुद्दा यह है, जो हमारे नौजवान ये हिंदू मुस्लिम चक्कर में आके भटक जाते हैं और उसमें फिर वोट देते हैं बीजेपी को।
हाँ। तो आप बताइए आप किस मुद्दे पर वोट करेंगे?
हम कहेंगे हमारे गांव का सुधार हो बढ़िया, हमारे बच्चों का स्वास्थ्य बढ़िया हो, हमारे रास्ते नाली खरंजे ये हो, हमारे किसानों की समस्या सबसे बड़ी है जो आवारा पशु घूम रहे हैं। दो हज़ार रुपये दे दिए किसान राजी हुआ फिर है कि बस
तो वोटिंग के टाइम में ऐसा तो नहीं कि ये हमारे जात वाला है, इसी को वोट ठोक दो।
मोदी जी ने दो हज़ार रुपये दिए किसानों को।
हाँ।
और जो माने हमारे आ, मैं भी किसान हूँ, दस बीघे ज़मीन का अगर मैं बाउंड्री करूँ और तारबंदी करूँ तो कितने पैसे लगेंगे?
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
दो हज़ार में लग जाएंगे क्या?
बहुत ज्यादा सौ रुपए
हैं? अच्छा फिर
नहीं मैं ये बताऊं कि आप जो कह रहे हो कि भाई तमाम मुद्दों को लेकर भटकाते हैं तो जब चुनाव आएगा तो ऐसा नहीं कि आप भी उसी मुद्दे पर भैया हमारे जात वाला जैसे ठोक दो वोट।
देखो जी, हम जात पे बिल्कुल वोट नहीं करते, जो विकास करेगा उसको वोट देंगे। मोदी जी ने विकास नहीं करा, खोली गोप्पे मारे डूब के बब्बल गम दे रखा है, मुंह में चुसो ना भीतर को जा ना बाहर को जा, सबको बब्बल गम दे रखी है।
अच्छा। हम्म।
विकास का काम नहीं है, ये खाली रोड तो मान लो जो उन्होंने बनाया है वो भी यहाँ तक सीमित है। मैं चीज़ हम गांव में रह रहे हैं।
चौदह से उन्नीस तक बबलगम दी आप लोगों ने फुलाया फिर उसको उन्नीस के बाद फिर से तेईस तक फुलाया।
खुलाया अब नहीं देंगे, अब नहीं देंगे, हम नहीं देंगे वोट अब के, हम वोट जो है मोदी के खिलाफ देंगे बस।
हाँ। अच्छा। हम्म। तो इतने सारे लोग जो फुला रहे बबल गम उनको कुछ तो टेस्ट आ रहा होगा ना उसमें।
टेस्ट उनको आ रहा है, जो देंगे देंगे, लेकिन जो नई जनरेशन समझ रही है अब, हमारे 700 किसानों का दाह संस्कार हुआ जो मरे हैं, उनका मुआवजा दिया ना उन्होंने, जो किसान मरे।
अच्छा। हम्म।
जो ये मंत्री बैठे, इनका मंत्री कोई सा, इनका कोई इनका लड़का मरा गरीब हमने देखा, या जो एयरफोर्स हमारा जो बन रहा है ये फेरवेल एक्सप्रेस, इतने गरीब लोग निकले के जा रहे भूखे प्यासे रास्ते में मर गए। जो जो गरीब महिला गर्भवती थी बेचारे, उनके बच्चे गर्भ गर्भपात उनका होगा, गरीबों को कहनी सुनी भूखे प्यासे सब मरे कोरोना के नाम पे। और बाबा रामदेव ने कोडी चला दी नकली।
हाँ ठीक है और भी थोड़े थोड़े लोगों से बातचीत कर लीजिए बताइए कि किस मुद्दे पर आप लोग वो, आ, वोट करेंगे और 24 को देकर विपक्षी पार्टी को लेकर क्या देख रहे हैं आप?
हम 24 में अगर ये सरकार आ गई तो सबसे पहला इन्होंने भाईचारा ख़त्म कर दिया।
हम्म। अच्छा।
हिंदू मुस्लिम में बांट दिया है, दलितों में बांट दिया है, ऊंची जातियों में बांट दिया, ब्राह्मणों में बांट दिया। इन्होंने राजनीति कर दी, हमारा जो भाईचारा है वो सब इन्होंने ख़त्म कर दिया।
हमें तो ये लगता है कि जिस दिन से 2014 से मोदी जी सत्ता में बैठे हैं और उन्होंने कहा कि विकास होगा, हाँ, उस दिन से किसी माँ बाप ने अपने बच्चे का नाम विकास नहीं रखा, नहीं रखा।
हाँ। अच्छा जी, क्यों शर्म आ रही है क्या?
नहीं, शर्म, अब शर्म आने लगी ना कि उन्होंने पाँच किलो दे, पंद्रह लाख कहकर पाँच किलो तक हाँ गेहूँ दे दिया, जिसमें पब्लिक को लूट लिया।
हाँ। वो तो कह रहे हैं कि पांच किलो गेहूं में पब्लिक खुश है, तभी तो उन्नीस के बाद दोबारा से चुनाव सरकार बना दी।
खुश है पाँच किलो गेहूँ में। कह रहा हूँ पंद्रह लाख का वादा पाँच किलो गेहूँ पर खत्म कर दिया। ऐसे ही किसानों से मुफ्त मुफ्त बिजली का वादा, कहीं मुफ्त बिजली नहीं हुई। किसान से वादा ट्वेल्व ओवर मीटर लगाए जा रहे हैं, जो मीटर नहीं लगे उनके कागजों में चढ़ा दिए गए। वादा था कि दस घंटे जंगल की बिजली देंगे, गांव की अट्ठारह घंटे देंगे, जंगल की बिजली चार घंटे नहीं, कट लगते हैं डेली बिजली के ऊपर हम जाते हैं।
तो ये बताइए, आपने बताया कि भाई काम नहीं हो रहा, गांव का नाम रेवड़ी है, सबसे बड़ी बात जब मैंने यहाँ पर देखा रास्ते में गड्ढे में सड़क बनी हुई है, फिलहाल की स्थिति ये है। ये बताइए कि सांसद जी ने इसको गोद में लिया, तो गोद में आने के बाद कितना लॉलीपॉप दिया, कितना चॉकलेट खिलाया, डेयरी मिल्क खिलाया है, कौन सा खिलाया है बता दो।
लॉलीपॉप दिखाया जी, खिलाया किसी को ना, दिखाने काम करा के ये लॉलीपॉप है और तुम हमें वोट दो, तुम्हें देंगे हम खाने के लिए। वो हमें खाने को नहीं दिया, ना हाथ आया ना मुंह लगा।
अच्छा, कुछ तो दिया होगा अगर गोद में लिया सांसद ने।
हाँ जी, दिया जी, दिया दिया जी, दिया दिया।
हाँ।
एक हमें बड़ी मेहनत के बाद, गांव के विरोध के बाद, जब एक पुल पहले सतपाल चौधरी ने बागपत के लिए दे दिया हमारे यहाँ, तो उन्होंने एक पुल दिया हमको यहाँ नदी का, और वो भी बड़ी परिस्थितियाँ विपरीत रहीं, उन्होंने दिया पर पुल हमारे लिए।
हाँ। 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 अच्छा।
लेकिन हमने जब उनसे डिमांड करी कि ये पुल जो बने इनके लिए अब आप रास्ता दे दो, तो आज तक उन जाने के लिए पुलों को पार करने के रास्ता भी नहीं दिया।
हाँ। जाते कहाँ से फिर?
जाते हैं गड्ढों में जाते हैं, जैसे आप आए निकल गड्ढों में, गड्ढे जाते हैं जी, मांगते हैं, डिमांड करते हैं हम।
अच्छा।
हमने कहा जी इन आवारा पशुओं का सबसे ज़्यादा क्षेत्र में आवारा पशु हमारे गांव में, एक भी आवारा पशु, हमने गांव से पैसा उगाया, सरकारी डॉक्टरों ने हमसे पैसा लिया, रिश्वत मांगी,
अच्छा। हाँ। हाँ। मोदी जी 2022 में कह रहे थे यूपी के चुनाव में, आपने सुना होगा कि आवारा पशु की समस्या है, उसका समाधान तुरंत होगा।
आज तक नहीं हुआ जी। हमने ही अपना पैसा इकट्ठा करके गौशाला भेजे हुए, उसके बाद फिर पता नहीं कहाँ से गौशाला छोड़े गए आगे।
अच्छा, मोदी सरकार ने कौन कौन से काम आपको ठीक लगते हैं, कुछ लगे हैं या नहीं?
एक लगता है जी मुझे मोदी जी का विकास वाला लगता है जी, विकास वाला काम सबसे ठीक लगता है कि विकास नहीं हुआ उसके बाद।
कौन सा काम? अच्छा। हाँ। अच्छा।
हाँ, ये विकास वाला काम मुझे सबसे बढ़िया लगता है। और मोदी जी का एक और लगता है, एक काम और अच्छा लगता है कि वे झूठ को इतनी सफाई से बोलते हैं कि ऐसा लगता है कि सच है।
हाँ। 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 बहुत ज्यादा विरोध कर रहे हैं।
हाँ, विरोध नहीं कर रहे जी हम, हाँ, विरोध नहीं कर रहे हम।
अच्छा।
ऐसा है, मैं फिर भी बार बार कहता हूँ कि बात उसूलों पर आए तो टकराना जरूरी है, और जिंदा हो तो जिंदा नजर आना जरूरी है। अगर हम विरोध करेंगे, आज हमारे कोई चांटा मार दे, हमने विरोध ना करा तो कल भी विरोध करेगा। आज हमारा हिस्सा कोई छीने खा ले और हमने विरोध नहीं, कल भी छीने खाएगा। तो विरोध करना चाहिए। सरकार को कौन चुनता है? जनता चुनती है।
जनता को अगर कुछ नहीं मिलेगा तो हम कहाँ जाएँ, कहाँ जाएंगे जनता छोड़ के बताओ, हम किसके पास जाएंगे? अपने जनप्रतिनिधि के पास तो जाएंगे जिसको हमारी वोट मांग रहा है, जिसके चेहरे पर हम वोट देने, और जनप्रतिनिधि हमारा काम कर नहीं रहा। हमारे गांव में पानी निकासी की इतनी बड़ी समस्या है कि खेत पानी से डूबे हुए हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जल निकासी की गांव की व्यवस्था भी, नाले की कई डिमांड कर लिया, हुई नहीं आज तक।
अच्छा ये बताइए,
आवारा पशुओं की नहीं हुई, बिजली मीटरों की नहीं, बिजली के बिल मीटर लगा दे गाँव में, बिजली घर वाले बेईमानी कर रहे हैं मीटरों पे, बिल ज़्यादा आ रहे हैं लोगों के। हम जाकर समस्या लिखते हैं, समस्या का निवारण नहीं होता।
अच्छा ये बताइए कि अभी तो आप लोग मुद्दे पे बात कर रहे हैं, चुनाव के वक्त हिंदू मुसलमान हिंदुस्तान पाकिस्तान इन मुद्दों पर जो है वो तमाम लोग जो है वोट करते हैं, कैसे देखते हैं इसको आप?
मैं ऐसे देखता हूँ जी, जब भी कहीं धरना शुरू होता है तो उनको जात पात के नाम पे बांट जाता है।
हाँ।
जैसे किसानों का धरना शुरू हुआ था, तेरह महीने लड़े और जो बिल बना, काले कानून बनाए थे उनको वापस लिया, तो वहाँ किसानों को खालिस्तानी पाकिस्तानी कहा गया। कहा गया कि इनको तो विदेशों से मदद मिल रही है, कि इनको विदेश मदद कर रहा है, जबकि ऐसा कहीं कोई खालिस्तानी पाकिस्तानी आप तो वहाँ कवर कर देते, कोई पाया आपको? कोई नहीं।